आप सभी शिक्षक साथियों को मेरा सादर नमस्कार। दोस्तों, जैसा कि आप सभी अवगत हैं कि nipunbharatmission के अंतर्गत 45 दिवसीय रीडिंग कैंपेन यानी पठन अभियान बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश में चलाया जा रहा है, जिसके अंतर्गत कुछ कहानियाँ हर सप्ताह बच्चों के लिए दी जाती हैं। तो जो 45 दिवसीय पठन अभियान है वो nipunbharatmission के अंतर्गत, जिससे कि बच्चा पढ़ना सीखे और उसके बाद सीखने के लिए पढ़ सकें, इसको करने के लिए चलाया जा रहा है। इसके बारे में आप सभी अवगत हैं। तो हम देखते हैं इस सप्ताह जारी की गई गतिविधियाँ। बालवाटिका कक्षा एक और दो के बच्चों हेतु कौन-कौन सी कहानियाँ इस हफ्ते हमको सुनानी है और पढ़वानी है। तो सोमवार की कहानी रहेगी कुट्टी, मंगलवार की कहानी है चुन्नू मुन्नू का नहाना, बुधवार की कहानी है अकेली मछली, तो गुरुवार की कहानी रहेगी पू बू, शुक्रवार की कहानी है सूरज की सूझबूझ और शनिवार की कहानी है जलेबी। तो ये कहानियाँ हैं हमारी रीडिंग कैंपेन के पाँचवें सप्ताह के अंतर्गत। नेक्स्ट है कक्षा तीन, चार और पाँच के बच्चों हेतु। इसमें कहानी सोमवार को रहेगी रंग, मंगलवार को क्या देखती है अनु, बुधवार की कहानी है बोलो एक सांस में, गुरुवार की कहानी है निराली दादी, शुक्रवार की कहानी है धूल का एक कण, शनिवार की कहानी है मुफ्त की कुल्फी। ये कहानियां हैं कक्षा तीन, चार और पाँच के बच्चों के लिए। अब हम बात करते हैं कक्षा छः, सात और आठ के बच्चों हेतु। तो सोमवार को पढ़ो कहानी उल्लू पटाया, मंगलवार को घाट की मायावी बिल्ली, बुधवार की कहानी है पांच खंभों वाला गांव, गुरुवार की कहानी है भंवरों के संसार में, शुक्रवार की कहानी है मेंढक की तरकीब और शनिवार को कहानी रहेगी हंसो मत राम गोरू मैम ने। तो ये है हमारे कक्षा एक से लेकर आठ तक के बच्चों के लिए कहानियाँ। अब है पठन के उपरांत की जाने वाली गतिविधि। तो कहानी सुनाने और पढ़ाने के बाद बच्चों के साथ विभिन्न प्रकार की गतिविधियां की जा सकती हैं। इसी क्रम में इस सप्ताह आप बच्चों से किसी पढ़ी हुई कहानी से कुछ चित्र चुनकर नई कहानी बनाने या लिखने के लिए कहें। इसके लिए आप दिए गए ग्राफिक ऑर्गेनाइजर या रेखा चित्र का उपयोग कर सकते हैं। यानी कि इस तरीके से आप बच्चों को बना के दे सकते हैं कि यहाँ पे चित्र बना के बच्चे कोई नई कहानी लिख लें। सप्ताह का जो विशेष रहेगा वो है गतिविधि drop everything and read dear, सब कुछ छोड़ दो और पढ़ो। शिक्षक, बच्चे और अभिभावक मिलकर किसी एक निश्चित दिन और समय पर स्कूल में या घर पर कम से कम 20 मिनट तक पढ़ें। स्कूल में मौजूद सभी छात्र, शिक्षक, कर्मचारी ये सुनिश्चित करें कि वे इस गतिविधि के लिए तैयार रहें और कुछ पठन सामग्री लाएं।
प्रिंट सामग्री किसी भी फॉर्मेट में हो सकती है, पोस्टर, किताबें, कोई प्रचार, कोई सूचना या रैपर पर छपी हुई कोई जानकारी। पढ़ना कभी भी और कहीं भी हो सकता है, बाग में, घर में, स्कूल में, झूले पर या फिर आंगन में। पढ़ना किसी भी स्वरूप में हो सकता है, यानी कि आप अकेले पढ़ सकते हो, आप साथियों के साथ पढ़ सकते हो, आप अपने टीचर्स के साथ पढ़ सकते हो, दादा दादी या नाना नानी या फिर मम्मी पापा के साथ। तो ये थी हमारी सप्ताह विशेष गतिविधि। ऑनलाइन संसाधन यानी ये सारी चीज़ें आपको कहाँ मिलेंगी? दीक्षा पोर्टल पर मिलेंगी, एनसीईआरटी वेबसाइट में मिलेगी, एनबीटी की website, literacy cloud, story weaver और प्रथम बुक्स। वो प्रथम बुक्स है जिसमें हमें कई सारी इनमें से कहानियाँ मिल जाएंगी। चुन्नू मुन्नी की भाषा शैली, तो ये है, हर सप्ताह एक एपिसोड आता है, तो चुन्नू मुन्नी की भाषा शैली का एक एपिसोड आपके साथ साझा किया जाएगा, जिसको आप दिए गए लिंक के थ्रू देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये थी आपके लिए जानकारी और पूरी उम्मीद है कि वीडियो आपके लिए काम का लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।